वेलकम दोस्तों एक पर फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है Mr.Dagger चैनल पर दोस्तों आज की इस वीडियो में आपके लिए बहुत ही इंट्रेस्टिंग application लेकर रहा हूँ दोस्तों इस application का आप तब यूज करेंगे जब आपके mobile में home बटन या फिर back बटन या recent बटन ज दोबाए latest वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सबसे पहले दोस्तों हमें एक application चाहिए होगी इस application में वीडियो के description में दे दूँगा इस application नाम है multi action home बटन तो इसे आप description से डाउनलोड तर सकते हैं डाउनलोड करने बाद इस application उपन करेंगे उपन करने बाद कुछ इस तरीक के जो है बो इंटरफेस आपको दिखाई देगा आपको ओकी कर देना है ओकी करने के बाद यहाँ पर नीचे सबसे नीचे देख पा रहे हैं आप left center and right यहाँ पर आपको कुछ left पे red color का center पे blue color का और फिर right पे red color का जो है बो buttons दिखाई दे रहे हैं कुछ color दिखाई दे रहे हैं तो आपको यह दोस्तो color नहीं है यह आपके mobile के button है जो आपके huge में आने वाले हैं तो अभी यह बहुत ही छोटे हैं तो आपको इसकी height और wedge लंबाई चौनाई जो है बो ज़्यादा कर लेनी हैं तो मैं यह चौनाई करता हूं इसकी आप अपने हिसाब से से ले लीजी जित्ता भी रखना चाहते हैं मैं ले लेता हूं 80 और यह height ले लेता हूं 60 center पर आप देख पा रहे हैं इसकी लंबाई और चौनाई जो है बढ़ गई है तो इसे क्लिक करने में आसानी होगी तो ऐसे ही left में आप जाईए left में slide कीजिए अब इसकी height और width 80 और height 60 okay तो okay करने के बाद दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं यह buttons आपके बहुत ही बढ़ी आसानी से दिख रहे हैं आप इसे इनकी लंबाई चोड़ाई बढ़ा लीजिए फिर इनका काम कैसे होगा तो आप आईए सबसे पहले आईए left में left में आप यहाँ पर उपर तीन बटन देख पा रहे हैं यहाँ पर action on click, action on double click, action on long click आपको करना क्या है action on click पर click करना है उसके बाद आप एक बार अगर click करेंगे तो आप कोई भी feature खोलना चाहते हैं तो उससे आप एक बार select कर लिजी जैसे कि मैं एक बार click करूँगा तो recent application खुल जाएगा तो मैं recent application पर click क okay कर देता हूं, okay करने के बाद कुछ इस तरीके जो है interface दिखाई देगा, आपको permission enable कर देना है, multi action button enable कर देना है, back आ जाना है, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर action on double click पर click करते हैं, उसके बाद जो भी application आप लेना चाहते हैं, बोलीजिए, जैसी कि मैं ले लेता हूं, device setting, okay, अब यहाँ पर action on long click, यहाँ पर action on long click पर मैं चाहता हूं कि screenshot आ जाए, तो मैं इसे okay कर देता हूं, देखते हैं दोस्तों यह कैसे काम करता है, इक बार इस पर click करते हैं, देखते हैं क्या खोलता है, एक बार click किया, recent application आ गया है, अब दो बार click करते हैं, देखते हैं क्या हो लोंग प्रेस किल्क करने के पर दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन सॉट लेने को बोल रहा है तो आप यहां से स्क्रीन सॉट भी ले सकते हैं जैसे कि आप देख पा रहे हैं यह सही तरीके से एप्लिकेशन बर्क कर रहा है ऐसे आप भी अपने मॉवाइल में इस application का बढ़िया तरीके सी यूज कर सकते हैं मैंने सिर्फ आपको left side में ही application लगा कर दिखाए आप यहाँ पर center में भी लगा सकते हैं center बाले button पर और यहाँ पर right बाले button पर भी जो है भी लगा सकते हैं और यहाँ से buttons का color भी change कर सकते हैं से कि आप चाहें अपने हिसाब से यह दोस्तों बहुत ही बढ़िया application है आशा करता हैं दोस्तों आपकी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपकी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा लाइक करें सेर करें और हमारी यूटूब चैनल मिस्टर डेकर को जरू-जरू सब्सक्राइब करें साथ-साथ बैल लाइकन को भी दमाए तक आने वाला वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे है और आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख सके हैं अगिंफरेक थैंक्स वर वार्चिंग